नीदरलेंड के इस हैक शेहर में सुरिनाम के सभी भारतिये समुधाये के लोगों से मिलकर बहुत कुशी हुई और कुशी ज्यादा इसलिये हुई कि आज इस मंदीर में आकर जहां गनेश जी की स्थापना हुई अभी हम कश्न जनों सो मना रहे हैं पूरे दीश में और भगवान सी कश्न की उद्दीश उनकी ज्यान उनकी बताएगे मार्ग पर आज भारत नहीं दुनिया के अधिकतम देश उनके बताएगे मार्ग पर चल रहे हैं रिद्दी सिद्धी के दादा गनेश चतुद्धी का उसो भी शिक आने वाला है जिस तरीके से भारत तिवार और परुट की धरती है आप सबने भी इस एक शहर के अंदर भी इसी तरीके से धार्विक आस्ता के किंद्र में चतुएं मंदीर के अंदर और हमारे धर्म-संसकती को अपना कर यहां पर भारतिय संसकती के रादूत की रूप में आप इस दीश के अंदर अध्यार पिक धर्म और संसकती से मानो जाती को सकारात्म सद्देष देरें सही का पंडित विकास किवारी जी ने, रविन बल्देव जी, परशुराम जी, परमा रमा उतार जी, रामडाल जी, नोजवान लीडर अमारे कविश्ट परतिमन जी, और सभी पदादीकारी विशेशु से, हमारी यहां की मसेडर्प जो बहुत वरिष्ट हैं, हमारे साथ शिष्ट मंदल में आए, उत्परकुमार सिंग्जी जो पहले उत्तराखन देव भूवी के अंदर चीफ सेकेटरी थे, संस्थिय शिष्ट मंदल के सभी सातिगर्ण, मुझे आपके बीच में आकर बड़ी आनंद कान्ब हुआ, विशेश रूस से आपने, इस धर्ती को जिस तरीके आध्यात्निक धर्म और संस्क्रिती की धर्ती बनाया, करीबन 140 वर्ष पुर्व, मारत के उत्तर पुर्व, शिष्ट से सभी लोग यहां पर आये, विशेश रूस से सुरिनाम में आये, सुरिनाम के बाद निदरलेड में आये, और कई पीडियां गुजडने के बाद भी, आपने भारतिय स्वंस्क्रितिक आध्यात में ज्ञान का संदीश, अपने लोगों के बीच में भी, और विश्ट के न देशों के अंदर भी, जहां जहां आप पहुँचे, आपने भारतिय संस्क्रितिय आध्यात में ज्ञान का संदीश पहुचा है, दुनिया के अंदर भोतिक परिवर्तन बहुत हुए हैं, कई दुनिया के अंदर कई धेश बहुत एक विज्ञान के अंदर हमसे आगे होंगे, लेकिन जो शांती और जो आध्यात्मिक धर्म के पती, आज भी आक्रशन है वो भारत में हैं, क्योंकि दुनिया ने भोतिक सुईधाओं से विस्तात बहुत किया है, लेकिन भोतिक सुईधाओं के साथ अगर आध्यात्मिक धर्म और संस्कृत्ति का ज्यान नहों, तो वहां पर तनाव किस्तिती रहती है, अफसाज किस्तिती रहती है, भारत में हम अत्यदी धर्म आस्ता, अपने अपने धर्म के पालन करना, उसकी पूजा आर्टियर करने का एक सतल्त अधिकार दुनिया के अंदर है, तो भारत में जहां सब लोग अपनी धर्म विदि विद्हान से पूजा करते हैं, और सभी धर्म वेक्ति को सत्य के मार पर सत्मार प्याने की पेड़ना देते हैं, और विशेशुक से मानसिक शांति देते हैं, भगवान सी कृष्ण के कर्म योग की तरह हमेशा हमारा उद्देश कर्म हमारा दाइप्त है, कर्तव्य है, और इसलिए भगवान सी कृष्ण के उसी ज्यान से, हम कर्म करते वे परिणाम आयतों भी ने आयतों भी भगवान के चर्णों में समर्पण के साथ अपने कर्म और दायतों को करते रहते हैं, इसलिए कभी सफलता असफलता होती है तो तनाव और साथ की स्थिनी होगी, कभी जिस लक्ष के लिए हमने कोशिश की प्रियास के हैं उसका परिणाम में आये, तो सोसने महभवान की यही किर्पा होगी, जिवर में कभी सुक आता है तो प्रभू की इच्छा, दुक आता है तो प्रभू की इच्छा, और यह मानकर हम लगातार अपने कारे को अपने कर्म को करते रहते हैं, और यही कारणे कि भागती लोगों में अत्यविशांती हैं, अभी मैं कुछ दिर पहले ही जब गया तो मैंने दिखा कि वहां पीस ओप वर्ड की अलग अलग पत्थर लगए थे, वहां भारत की पत्थर में लिखा हुआ था शांती, और आज दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा अगर संगर्ष और सारे देश चाहते हैं, कि वेश्क्षान्ती के विणा, कोई भी देश समध नहीं कर सकता, पुशाली नहीं कर सकता इसलिए आज हमारी आउशक्ता है वेश्क्षान्ती की और हमने जब आजादी की लड़ाई लड़ी, उस्समे भी आजादी आजादी की लड़ाई लड़ने वाले मारे प्रण्यता राश्ट पिता महत्मा गांदी जी ने शांती और सक्ति से लड़ाई लड़कर अइंसा से लड़ाई लड़कर दुनिया को समेक संदेश दिया महत्मा गण्ध में शांती के साथ संदेश दिया दुनिया के कई देशों में बहुत धर्म अपनाया जाता है तो हमारी संस्कृती में हमारे संस्कारों में ही शांती और अइंसा है भगवार महायु जिने सथ्य वह इंसा का संदेश दिया दुनिया को और इसलिए आज आवश्यक्ता वर्तमान में है कि हम किस तरीके से वेश्चिक शांती इस्तिर्ता से अपने अपने देश सब्रदी करे कुशाली करे मुझे कुशी है कि आप सुरी नाम से यहां पर आएं लेकिन आपकी कड़ी मेनत करमनता जिस माटी पर रेती अपनी कर्म के द्वारा आपने इस देश के विकास में योगदान दिया लेकिन उसके साथ साथ आपके मार्ट भूमिकी से आज भी आपकी जड़े जुड़ी हुई है मुझे कुशी हुई कि आप लगातार चार चार पीड़ी पाइपार पीड़ी छोड़ने के बाद भी आज भी आप उसी प्रिडियू के संस्कार और संस्कृति को लेकर आगे बढ़ रहे हैं वही आध्यात में धर्म और संस्कृति के संदेश को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और अपने अपने कर्म की कुशलता से काम करते होई इस देश के विकास में भी योगदान दे रहें और भारत की संवधिक कुशाली के लिए भी प्रयास कर रहें मुझे आशा है कि भगवान आप अपने पर इसी तरीके से कृपा बनाया रखे सामाजिक शेत में, राजनितिक शेत में, आर्थिक शेत में हमारी सहस्कार और सहस्कती है, मानुता सेवा और दुनिया ने कोरोना महामारी के समय देखाए कि किस तरीके से हमने सामुएक संकल शक्ती से, सबने मिलकर इस कोरोना के खिलाब डड़ाई गड़ी वसुदेव कुटम कम की भावना से, इस विश्चिक मामारी में हमने संपुन विश्च को अपना परिवार मान कर, जो कुछ भी भारस से संभो सका, उसकी लिए अन्य देशों के लिए भी सयोग किया, और आज भी हमारा मतिय है, कि सब देशों में इस्तिता रहे, शान्ति रहे, सब देश संब्रदी करे, कुशाली करे, नए इनोवेशन नवचार करे, जो देश प्रगति करेगा, विश्च की प्रगति होगी, तो संपुर्ट देश की अपना प्रगति होगी, और यही हमारा संकर्पे, हमारे प्रधार्मंति जी, का निकट का समन, नीदर लेंड से, सुरिनाम से, जब मैं सुरिनाम आ रहाता तो, प्रधार्मंति जी जुरूर का कि, सुरिनाम में, बड़ी मात्रा में भारति ये भूर के लोग रहते हैं, जो आज भी अपनी भाषा से, अपनी संस्कती से, अपने धर्म से, वहां रेते हुए भी भारत की जुड़ों से जुड़े हुए भारत के आध्यात्मी धर्म संस्क्रती से जुड़े हुए और मैंने आज यहां पर देखा कि किस तरीके से पंडित जिकास्ति वारी जी और अभी अभी बनाज से आए संतोस जी ने यहां पर बड़ी आध्यात्मी गुरूप से लोगों की बीच में धर्म का प्रचार किया और भारती संस्क्रती और धर्मी संत्य के मार्क पर चलाने की हमें दिशा देती है मुझे आशा है आप सब के प्रयासों से इस देश में भी इसी तरीके की संस्क्रती संसकार को आप लेकर चलेंगे ताकि सभी जगे शांती इस्तिता बने रहे सब सब बद्या एक कुछा लिया है और सभी देश के लोग आगे बढ़ें आप सभी को बहुत बहुत शुक्का बनाएं जैसी किष्णा